हाय फ्रेंड्स, फरवरी का महीना लगभग ख़त्म होने वाला है। मतलब कुछ दिन बीत चुके हैं और होली आने वाली है तो हम उसके लिए आज बनाएँगे बहुत ही tasty chips. इसके लिए मैंने बड़े बड़े आलूओं को उस कायदे से छील के साफ़ करके रख लिया है और एक chips कटर लिया हुआ है यहाँ। और पानी में इसको हम कटर्स की सहायता से सारे chips काट लेंगे। आप चाहें तो पतला कटर लगा के पतला काट सकते हैं या थोड़ा मोटा काटा है, इसको फैलाने में थोड़ा इजी रहता है। और एक बात का ध्यान रखें कि इसको डायरेक्ट पानी में ही काटें, क्योंकि नहीं तो आलू काले हो जाते हैं तो ये अच्छा नहीं लगता है। तो इसी तरीके से हम सारा काट लेंगे। अगर आपके पास कटर नहीं है तो आप चाकू से भी पतले पतले स्लाइसेस काट के बना सकते हैं, वो थोड़ा मोटा होगा लेकिन अच्छा होता है। तो यहाँ पानी मैंने पहले से बॉयल होने के लिए रख दिया था। ये एकदम बॉयल हो जाए तो इसमें एक चुटकी मतलब थोड़ा सा नमक डाल के आधा चम्मच और सारे आलूओं को इसमें ऐड कर देंगे। आलू को हमें ढक के तब तक पकाना है जब तक लगभग ये सेवेंटी फाइव से एटी परसेंट पक ना जाए। और दूसरे ये देखने में ही पता चलेंगे आपको, ट्रांसपेरेंट लगेंगे। देखिए आलू दिख रहे हैं पके पके, अपने आप पके दिख रहे हैं। ये थोड़ा उंगली से टूट जाए तो इसको पानी से छान दें और पानी को दस मिनट के लिए कायदे से छन जाने दें। जब पानी अच्छे से छन जाएँगे तभी हम इनको फैलाएँगे। इसके लिए हमें एक साफ़ कपड़ा या पॉलीथीन की ज़रूरत होगी। तो देखिए यहाँ पानी छन चुका है। अभी मैं इसे एक प्लेट में, थाली में या किसी बर्तन में डाल लेंगे कम या आदि के अनुसार। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट और चिली फ्लेक्स को मिक्स करेंगे और इसको टॉस करते हुए मिक्स कर लेंगे अच्छे से। यहाँ अगर आप ब्रेड के लिए बनाना चाहते हैं तो आप सेंधा नमक डाल के ब्रेड के लिए भी बना सकते हैं। ये chips साल भर तक, साल से भी ज़्यादा आप अच्छे से अगर रखें, थोड़ा बीच में धूप में सुखाते रहें तो बहुत साल भर चल सकता है। देखिए इसको ऐसे ऐसे फैला लेंगे एक एक करके, इकट्ठा डालने की कोशिश ना करें, नहीं तो ये टूट जाते हैं। थोड़ा फैलाने में इसमें टाइम लगता है और नहीं तो टाइम नहीं लगता है। तो देखिए chips दो दिन लगभग धूप हमने लगाई है, ऐसे सूखे हैं। दो दिन की धूप चाहिए इनके लिए और इनको अच्छे से आप बना लीजिए। पैकेट वाले chips बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, tasty और healthy भी होते हैं, हाइजीनिक होते हैं। अगर आप अपने बच्चों को, अपने फैमिली को कभी भी खिला सकते हैं, इसको स्टोर करके रख लें और जब भी आपका मन करे तो इसको तल के खाएं। देखिए कितने tasty और स्वादिष्ट दिख रहे हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएँ कि आपको ये कैसा लगा और एक बार बना के ट्राई करें। और अगर आप कोई वीडियो और रेसिपी का देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताएँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।